हाय। राजा, तुम्हारे दुर्गुणों का नाश हो जाए और तुम एक कर्तव्यनिष्ठ राजा बन जाओ। इतना कहकर महादेवी माता पिता और सखियों की ओर मुड़ गई। माता पिता रोते हुए कहने लगे, बेटी, यह हम क्या देख सुन रहे हैं? चलो घर चलो। अव्वा, अप्पा, आप मेरी चिंता मत कीजिए। अब मुझे माया ममता के बंधन से मुक्त होकर अपने पति चन्न मल्लिकार्जुन के साथ सामरस्य साधना ही मेरा ध्येय है। उस ध्येय से अब मैं विचलित नहीं होऊँगी। अव्वा सुनो, उसने मेरे मन को लुभाया है अव्वा, मेरे तन को अपनाया है अव्वा, मेरे सुख को चार चाँद लगाए है अव्वा, चन्न मल्लिकार्जुन की प्रेम भाजन बनी मैं अव्वा। अव्वा, मगर मगा, जाओगी कहाँ, खाओगी क्या, पियोगी क्या, रहोगी कहाँ? भरे यौवन में ऐसी अवस्था में तुम घर बार त्यज कर जाओगी तो लोग क्या कहेंगे? समाज में सुष्टों से अधिक दुष्ट होते हैं। तुम जहाँ जाना चाहती हो बताओ, वहाँ हम तुम्हें पहुँचाएँगे। कितनी और कैसी कैसी कठिनाइयों का तुम्हें सामना करना पड़ेगा, तुम उनका कैसे मुकाबला कर पाओगी? अभी हमारे बात हमारी बात मानो, चलो घर चलो। सखियों ने भी महादेवी को बहुत समझाने की कोशिश की। महादेवी, अव्वा, लगी भूख तो मिलेगा भिक्षान्न, लगी प्यास तो है ताल नाले सरोवर कुआँ, लगी ठंड तो होंगे फेंके हुए वस्त्र, शयन के लिए होंगे वीरान मंदिर। देव चन्न मल्लिकार्जुन आत्मसंग के लिए तुम हो मेरे लिए। अव्वा, लोगों के डर से क्या मैं अपना पति संग छोड़ दूं? अब मुझे यही सब सीखना है अव्वा। लोग कुछ तो कहेंगे ही, लोगों का काम ही है वह, और उनसे क्या डरना। अव्वा, वह सब बात सुनकर भी मुझे शांति से समाधान से रहना सीखना है। अप्पा, प्रेम है सच्चा तो गोत्र क्यों ढूंढे, प्रेम में उन्मत्त तो लाज क्यों? चन्न मल्लिकार्जुन के प्रेम दीवाने को लोक लाज की परवाह कहाँ। अप्पा, प्रेम है सच्चा तो गोत्र क्यों ढूंढे, प्रेम में उन्मत्त तो लाज क्यों? चन्न मल्लिकार्जुन के प्रेम दीवाने को लोक लाज की परवाह कहाँ। अव्वा, तुम वहीं ठहरो। अप्पा, आप वहीं ठहरो। बंधु भगिनी, तुम भी वहीं रहो। कुल मेरा, तुम वहीं रहो। बाल बल मेरा, वहीं रहो। चन्न मल्लिकार्जुन से मिलने के उत्साह से जा रहा, जा रही हूँ। तुम सभी को मेरा प्रणाम। बात करते हुए वे माता पिता के घर के पास आए थे। महादेवी ने सभी को वहीं रुकने के लिए कहकर सबको प्रणाम करके मुड़ने लगी। तो अव्वा ने रोते हुए पुत्री को एक पल के लिए रुकने के लिए कहकर भागते हुए अंदर जाकर एक कंबल की एक छोटी सी कुर्ती थी, वह लाकर अपनी प्रिय अव्वी को थमा दिया और कहा, अव्वी चिन्ना, यह तुम्हारी अव्वा की दुआ है, समझो ना मत कर, अब यही तुम्हारी रक्षा करेगा। महादेवी ना न कर पाई। उसने वह भक्ति भाव से स्वीकार किया और निग्रही मन से घूमकर घने जंगल की तरफ चली गई। माता पिता, सखियां, पड़ोसी सभी अश्रुपूरित नेत्रों से महादेवी को ओझल होने तक देखते रहे। जंगल का सफर। घने जंगल की ओर जाते हुए महादेवी ने अपनी भावनाओं पर कुछ अंश में नियंत्रण पा लिया था। वह अपने प्रभु से विनती करती हुई, गाती हुई जा रही थी। सुनो मेरे विनती, मानो मेरी विनती, ध्यान देना, पूरी करो मेरी विनती, मेरी विनती मेरी आरज़ू, क्यों नहीं सुनते प्रभु? तुम्हारे बिना कोई और है नहीं मेरा, तुम ही हो आधार, गंतव्य भी तुम ही हो देव चन्न मल्लिकार्जुना। रात हुई, सब और घने पेड़ पौधे। दिन में मन लुभाने वाली वृक्षवल्ली रात को डरावने प्रतीत होने लगे। झिंगुरों की किर किर आवाज, बीच बीच में जंगली प्राणियों का गुर्राना। माता पिता सखियों की अनेक यादें महादेवी को और व्याकुल और भावुक बनाने लगी। महादेवी आर्त स्वर में अपने आराध्य की विनती करने लगी। काया को सताती है छाया बनकर माया, प्राणों को सताती है मन बनकर माया, मन को सताती है स्मरण बनकर माया, स्मरण को सताती है ज्ञान बनकर माया, ज्ञान को सताती है विस्मरण बनकर माया, जगत को सताती चाबुक बनकर माया। हे देव चन्न मल्लिकार्जुन, तेरी इस माया को कोई जीते कैसे, तू ही बता। छोड़ना चाहूँ तो छूटती नहीं यह माया, न छोड़ूं तो पीछे पड़ती है यह माया। योगी के लिए बनी योगिनी यह माया, श्रमण के लिए बनी श्रमणी यह माया, यति के लिए स्तुति बनी यह माया। तुम्हारी इस माया से डरूंगी नहीं मैं, तुम्हारी कसम है मुझे चन्न मल्लिकार्जुन देवा।
सूर्योदय के साथ महादेवी की भावुकता, व्याकुलता दूर हुई। उसने झरने में स्नान किया। माँ का दिया कंबल की वह छोटी सी कुर्ती पहन ली। उस पर अपने घने बालों को फैला लिया। गीली मिट्टी से शिवलिंग बनाया। पत्र पुष्प इकट्ठे करके उसकी पूजा की। ध्यान में बैठ गई। महादेवी को स्थिर अचल बैठी देखकर कुछ ढीठ खरगोश उनकी गोद में आकर खेलने लगे। महादेवी का ध्यान भंग हो गया। उन्होंने उन छोटे छोटे सुंदर मृदु मुलायम खरगोशों को हल्के हाथों से उठाकर चूमकर नीचे छोड़ दिया और वे अपने पथ पर आगे बढ़ी। उन्हें कहाँ जाना है, वे किधर जा रही है, यह उन्हें मालूम नहीं था। बस एक दिशा में वे जाती रही। वे अपने चन्न मल्लिकार्जुन को देखने के लिए व्याकुल हो रही थी, पाने के लिए तड़पती रही। वे जड़ चेतन को भूल, चेतन का अंतर तक भूल गई थी। मनुष्य पशु पक्षी में कोई फर्क है, यह भी वह भूल गई थी। वे वृक्ष मृग पखगों को अपने चन्न मल्लिकार्जुन का पता पूछने लगी। हे भ्रमरावली, हे आम्र वृक्ष, ऐ चांदनी, ऐ कोयलिया, तुम सबसे विनती है एक मेरी, मेरे स्वामी चन्न मल्लिकार्जुन को देखो, देखोगे तो बुलाकर मुझे दिखला दो न। उनका संवेदनशील मन किसी का आसरा चाहने लगा और यह आसरा सत्संग के सिवा और किसका हो सकता था, क्योंकि सत्संग में सभी देव भक्त ही होते हैं। सभी भक्त भगवत प्राप्ति के लिए व्याकुल, उत्सुक, आतुर आतुर होते हैं। अतः कमोबेश सभी की अवस्था एक जैसी होती है, इसीलिए वे एक दूसरे का सहारा बनते हैं, आसरा बन जाते हैं। महादेवी जी कहने लगी, पर्वत पर्वत, जंगल जंगल, पेड़ पेड़ से पूछती हूँ, मेरे देव आ जाओ, मेरी करुणा, तेरी करुणा बरसाओ मुझ पर। ढूंढती हूँ, तड़पती हूँ, तुम्हें न देख कर लंबी साँसें लेती हूँ, तरसती हूँ, अब तो शरणों के संग का आसरा है, तेरे छिपने का ठाव तो बताओ हे मेरे देव चन्न मल्लिकार्जुना। धन्यवाद।